Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं Ranjan राज और आज हम लोग बात करने वाले हैं CITS Admission 2022 के बारे में। आज देखिए बेसिकली हम लोग जो बात करेंगे ये एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप जो CITS course कराने वाले कॉलेज हैं उसमें एडमिशन ले सकते हैं और CITS का कोर्स कर सकते हैं। तो एडमिशन का प्रोसीजर क्या है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। उसके पहले मैं आप, आपको बता दूं कि अगर आप CITS 2022 में कोर्स करना चाहते हैं तो हमारे मॉडल पेपर अवेलेबल हैं, आप उसको ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को अच्छा कर सकते हैं। देखिए fitter, machinist, turner, diesel mechanic या एमएमवी दोनों का एक ही कंबाइंड है, डीजल मैकेनिक या एमएमवी, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रीशियन, इसके फुल मॉडल पेपर उपलब्ध हैं। तो जो, जो लोग स्टेट से बिलोंग करते हैं इसका मॉडल पेपर ले लीजिएगा, और जिन लोगों का मॉडल पेपर उपलब्ध नहीं है उनके लिए मैंने एक नॉन टेक मॉडल पेपर बना दिया है। जैसा कि आपको पता है सिलेबस में 75 प्रश्न आपके ट्रेड से रिलेटेड पूछे जाते हैं, जबकि 25 प्रश्न आपके मैथ और रीजनिंग से रहते हैं सिंपल प्रश्न। तो जिन लोगों का फुल है वो इसको नहीं लेंगे नॉन टेक वाला, वो सिर्फ अपना फुल मॉडल पेपर ले लेंगे, इसमें नॉन टेक भी उनको मिल जाएगा। जिन लोगों का फुल मॉडल पेपर उपलब्ध नहीं है वो ये वाला मॉडल पेपर ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो प्रीवियस ईयर में एंट्रेंस एग्जाम में कुछ प्रश्न आए गए हैं, आए हैं जो मिल पाए हैं उनको भी यहाँ पे रखा गया है। अब देखिए हम लोग बात करेंगे CITS Admission 2022 की। तो हालांकि एक वीडियो मैंने पहले ही बनाया हुआ है CITS course है क्या, फिर भी मैं शॉर्ट में बता देता हूँ कि अगर आपको ITI कॉलेज में इंस्ट्रक्टर बनना है तो वहाँ पे ये जो CITS का कोर्स है वो मांगा जाता है। जैसे कि अभी आपने यूपी इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आई थी वहाँ पर देखा होगा, झारखंड में इंस्ट्रक्टर की जो वैकेंसी आई थी वहाँ पर देखा होगा। तो वहाँ पे आपको एक जो क्वालिफिकेशन मांगा जाता है वो आपसे मांगता है NCIC certificate. ठीक है, तो CITS course जब आप कंप्लीट करते हैं तो आपको जो सर्टिफिकेट मिलता है वही होता है NCIC certificate. तो वही लोग अप्लाई कर पाते हैं जिनके पास NCIC certificate है, यानी कि जिन्होंने CITS का कोर्स कर रखा है वही इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। तो यही होता है CITS course. अब हम लोग बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस के बारे में। एडमिशन प्रोसेस, देखिए यहाँ पे जो एडमिशन होता है CITS course कराने वाले कॉलेजों में वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होता है। किसके थ्रू होता है? Entrance exam. इसी एग्जाम को कहते हैं all India common entrance test, AICT exam इसको बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा एग्जाम है ये, इसके लिए आपको बहुत पढ़ना है, बहुत मेहनत करनी है, तो ऐसा देखिए कुछ नहीं है। लेकिन अब भाई एक एंट्रेंस एग्जाम लगा दिया तो आपको थोड़ा बहुत तो पढ़ना पड़ेगा। पढ़ना क्यों पड़ेगा? अच्छा कॉलेज अगर आपको चाहिए। ठीक है, दो तरह के कॉलेज होते हैं, एक होता है NHTI, एक होता है ITUT।
NSTI college central government का होता है और ITUT college state government के भी हो सकते हैं और प्राइवेट भी हो सकते हैं। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का कॉलेज होता है वहाँ बहुत ही नॉमिनल फीस रहती है, तीन चार हज़ार रुपये साल भर की फ़ीस रहती है हॉस्टल सहित, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको एडमिशन चाहिए तो थोड़ी बहुत आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जब आप एंट्रेंस एग्जाम आपका होता है तो उसमें आप क्या होते हैं, जितने आपके नंबर आते हैं, ठीक है, इधर मैं बता देता हूँ। मान लीजिए जितने आपके नंबर आते हैं, आपने कुछ सौ नंबर का इसका पेपर होता है, ठीक है, जिसमें से पचहत्तर मार्क आपके ट्रेड से रिलेटेड, जिस भी ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हैं, फिटर से, मशीनिस्ट से, टर्नर से, उस ट्रेड से पचहत्तर क्वेश्चन और पच्चीस क्वेश्चन आपके मैथ और रीजनिंग से रहते हैं, ठीक है। मॉडल पेपर आप देख लीजिएगा, उसमें अच्छे से सभी चीज़ें दी गई हैं। तो जब जितने भी मार्क्स आपने एंट्रेंस एग्जाम में लाए, ठीक है, उसके आधार पर आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। काउंसलिंग काउंसलिंग तीन फेज में होती है, फर्स्ट फेज में, सेकंड फेज में और थर्ड फेज में। जिन लोगों का अच्छा नंबर आता है उनको फर्स्ट फेज की काउंसलिंग के लिए बुलाया जाता है, ठीक है। मतलब पार्टिसिपेट तो सभी करते हैं, लेकिन जिनका अच्छा नंबर आता है उनको फर्स्ट फेज में ही कॉलेज अलॉट हो जाता है और जिनके कम नंबर रहते हैं उसी हिसाब से उनको सेकंड में कॉलेज मिल पाता है, उसके बाद थर्ड में कॉलेज मिल पाता है। इस तरीके से प्रोसीजर होता है। तो सबसे पहले जब आप एंट्रेंस एग्जाम देंगे, आपके जो भी मार्क्स आए, मान लीजिए आपके सेवेंटी मार्क्स आए, ठीक है, उसके बाद आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। काउंसलिंग के लिए आपको कहीं जाना नहीं रहता है, काउंसलिंग आपको ऑनलाइन ही करनी रहती है। आप काउंसलिंग फीस पेमेंट करेंगे एक हज़ार रुपये और उसके बाद आप जो भी कॉलेज आप सेलेक्ट करना चाहें, पांच कॉलेज आप सेलेक्ट कर लेंगे। चॉइस मतलब आप दे देंगे कि भाई इन पांच में से कोई कॉलेज अगर हमको मिलेगा तो हम CITS का कोर्स करेंगे। तो मान लीजिए फर्स्ट काउंसलिंग हुई, आपने पांच कॉलेज दिया, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि जो भी कॉलेज आपको चाहिए। अब क्या होगा, अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं, मान लीजिए सेवेंटी मार्क्स हैं, तो आपको इसमें से कॉलेज मिल जाएगा। अगर बहुत अच्छे मार्क्स हैं तो जो भी आपने फर्स्ट प्रायोरिटी में डाला है वही कॉलेज मिल जाएगा। उस कॉलेज को मिलने के बाद आपको जो आपके पास का कॉलेज रहेगा NSTI college, वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा। वहाँ जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा, प्रोविजनल एडमिशन हो जाएगा। प्रोविजनल एडमिशन, ठीक है। जब आप आपने मान लीजिए यहाँ पे काउंसलिंग में कोई कॉलेज डाला, कानपुर डाला, कानपुर आपको अलॉट हो गया, तो आपको प्रोविजनल एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है। जो भी आपके आसपास, ऐसा नहीं कि कानपुर अलॉट हुआ तो आपको कानपुर ही जाना है, जो भी आपके आसपास कॉलेज है उसमें आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के अपनी सीट को लॉक कर लेना है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखिएगा कि जो भी आपको मिला कॉलेज, ऐसा नहीं कि आपने फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया तो वो सीट आपकी कैंसिल हो जाएगी। आपको जो भी कॉलेज मिला आपको उसके बाद जाके कोई भी आसपास का कॉलेज, NSTI college, वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है और अपनी सीट को एकदम से लॉक कर लेना है। और इस प्रोविजनल एडमिशन के बाद जब भी आपको डेट दी जाए, जब देखिए मान लीजिए आपको फर्स्ट काउंसलिंग में ही कॉलेज मिल गया, लेकिन सेकंड काउंसलिंग होगी, उसके बाद थर्ड काउंसलिंग होगी, उसके बाद मॉप अप राउंड होगा, ये जब सभी प्रोसेस ख़त्म हो जाएंगे तब आपको फाइनल एडमिशन के लिए बुलाया जाएगा। फाइनल एडमिशन, फाइनल एडमिशन के लिए आपको कहाँ जाना है, जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है। एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए आपको कानपुर अलॉट हुआ है, तो वहाँ पे आप कानपुर में जाएंगे फाइनल एडमिशन के लिए, फिर से अपना थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिखाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे और आपकी क्लासेस जो हैं स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये होता है प्रोसेस किसी भी CITS college, CITS course कराने वाले कॉलेज में एडमिशन लेने का। देखिए यहाँ पे एक डाउट मैं आपका क्लियर कर देता हूँ कि काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि एंट्रेंस एग्ज़ाम ना दें, अगर हम डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहें तो। भैया डायरेक्ट एडमिशन के चक्कर में आप मत पड़िएगा, बिल्कुल मत पड़िएगा, मैं आपको कह रहा हूँ आपका पूरा पैसा बर्बाद होगा और आप भटकते रहेंगे। क्योंकि जिन लोगों ने पिछले साल डायरेक्ट एडमिशन लिया था, डायरेक्ट एडमिशन यानी कि एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दिया या उनको पता ही नहीं चल पाया कि फॉर्म आया है और उन्होंने डायरेक्ट किसी प्राइवेट कॉलेज में जाके एडमिशन ले लिया, तो उनके साथ दिक्कत क्या आई कि जो फाइनल एग्ज़ाम होता है, फाइनल एग्ज़ाम, मान लीजिए आप कोई कोर्स कर रहे हैं, CITS एक साल का कोर्स है, तो एक साल आप पढ़ाई करेंगे तो उसके बाद इसका फाइनल एग्ज़ाम होगा, तब आप उसको पास करेंगे तो आपको सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। तो इस फाइनल एग्ज़ाम के लिए डीजीटी जो है उनका एडमिट कार्ड ही नहीं जारी कर रहा था। क्यों? क्योंकि वो कहीं पे भी रजिस्टर्ड नहीं थे डीजीटी के अंडर, क्योंकि उन्होंने एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दिया, एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन नहीं दिया, उनका कहीं भी डाटा डीजीटी के पास नहीं है, तो उनका एडमिट कार्ड डीजीटी रिलीज नहीं कर रहा था। तो ये दिक्कतें आपके साथ भी हो सकती हैं। तो इसलिए कोई भी अगर आपको कहे या कोई भी कॉलेज से आपके पास मैसेज आए तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपने एंट्रेंस एग्ज़ाम का फॉर्म भरा हो और एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया हो, भले आपके 10, 20, 30, 40 जो भी नंबर आए, लेकिन अगर आप एडमिशन लीजिएगा तो एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू ही लीजिएगा। अगर आप डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो आपकी जिम्मेदारी होगी। तो ये थी जो है छोटी सी जानकारी छोटी सी जानकारी CITS admission को लेकर। तो अगर आप CITS का कोर्स करना चाहते हैं तो ये प्रोसेस आप ध्यान रखिएगा। एंट्रेंस एग्जाम होगा, एंट्रेंस एग्जाम में आपके मार्क्स आएंगे, उसके बाद आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, काउंसलिंग के बाद आपका कॉलेज अलॉट हो जाएगा, कॉलेज के बाद आपका प्रोविजनल एडमिशन होगा और उसके बाद आपको फाइनल एडमिशन के लिए जो आपको कॉलेज अलॉट होगा वहाँ पे जाना होगा। अगर आपको कोई डाउट है CITS रिलेटेड और भी किसी टॉपिक में तो आप उसको कमेंट कर सकते हैं, मैं इस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ मॉडल पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डिंग कहीं पर भी कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, किसी भी तरह का बुक स्पेशल नहीं आता है इसके लिए। तो काफ़ी ज़्यादा पिछले दो सालों की मेहनत है स्टूडेंट से पूछ के कि कैसे प्रश्न आए थे, कौन कौन से प्रश्न आए थे, तो उन प्रश्नों को यहाँ पे रखा गया है, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल में Subscribe किया तो चैनल Subscribe जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।